Hello and welcome to our channel stitching diary. आज के वीडियो में मैं आपको 42 साइज़ की साया की cutting और stitching बताने वाली हूँ। तो ये मैं सिक्स कली वाली साया की cutting करने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने देखिए यहाँ पे ढाई लगभग सवा दो मीटर फैब्रिक लिया हुआ है। सबसे पहले हमें अपने फैब्रिक को इस तरह से खोल लेना है और अपनी जो वेस्ट में हमने पट्टी लगानी है उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हमें एक पट्टी कट कर लेना होगा फाइव इंचेस का। तो यहाँ पे हम फाइव इंचेस पे इस तरह से मार्क कर लेंगे। तो ये जो हमारे पट्टी है इसमें हमें कुछ कपड़ा और बाद में ऐड करना होगा। तो पहले हमें ये पट्टी कट कर लेना होगा और बाकी जो हमारा बाद में फैब्रिक बचेगा उससे हम एक्स्ट्रा पट्टी कट करके इसमें जॉइंट कर लेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे लाइन को मैंने स्ट्रेट कर लिया है और इसे अब हम कट करके अलग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने अपनी पट्टी को कट कर लिया है। अब जो हमारे ये फैब्रिक है इसे हम खोल लेंगे इस तरह से और हमें इस तरह से इसे फोल्ड करके फोल्ड फोल्ड कर कर हम अच्छे से इसे बिछा लेंगे इस तरह से। तो ये उधर वाला मेरा बंद साइड है और ये खुला हुआ साइड है। तो चलिए अब हम इसमें मार्किंग करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम ऊपर के साइड से सिक्स इंचेस पे मार्क करेंगे इस तरह से और सेम हम अपनी ओर भी यहाँ नीचे पे सिक्स इंचेस पे इस तरह से मार्क कर लेंगे। सो मार्किंग कर लेने के बाद दोनों मार्क्स को हमें पकड़ना है इस तरह से और हमें इसे फोल्ड कर लेना होगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे इस तरह से फोल्ड कर लिया है। अच्छे से इसे बैठा लेना होगा हमें और अब चलिए हम इसे कट कर लेंगे। सो देखिए इसे मैंने इस तरह से कट कर लिया है। तो ये वाला मेरा बंद वाला साइड है और इसमें मैंने एक साइड और खोल लेना है। तो चलिए इसे भी हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमें टोटल सिक्स पीस मिल जाएगा। तो चलिए अब हम इसे कैसे सिलना है वो बताते हैं। तो हमारा जो फोर पीस हमें छोटा छोटा जो पीस मिला है उससे हम टू पीस अलग कर लेंगे और यहाँ पे जो हमारा बड़ा वाला साइज़ है इसमें हमें यहाँ पे हाफ इंच मार्क करना है और फिर इसे हम कट कर लेंगे इस तरह से। और सेम हम पहले अपनी जो छोटी वाली पीस है फोर पीस उसमें भी हम करेंगे। जो जिस तरफ आपका उरेब वाला साइड है वहाँ पे आप इस तरह से हाफ इंच मार्क कर लें और कट कर लें। तो चलिए अब हम इसे सिलेंगे। तो यहाँ पे हम पहले इसका टू पीस अलग कर लेंगे।
और बाकी के टू पीस को हम बाद में सिलेंगे। सो अब हम यहाँ पे ये ये वाला पीस हमें लेना है बड़ी वाली और इस पे हम ये देखिए ये मेरा उरेब साइड है और ये सीधा वाला साइड है, तो इसे हम इस तरह से बैठाएंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। सेम हम दूसरे साइड पे भी इसी तरह से सिलेंगे। सो देखिए इस तरह से मैंने इसे सिल लिया है। अब हम दूसरे साइड को भी इसी तरह से तैयार कर लेंगे और हमारा सेकंड पीस जो है उसे भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। सो देखिए यहाँ पे मैंने इसे सिल लिया है अच्छे से। सॉरी यहाँ पे लाइट की थोड़ी सी इशू हो रही है। तो इस अच्छे से इसे सिल लेने के बाद हमें अपने दूसरी साइड को भी तैयार कर लिया है। तो इसे हम इस तरह से बैठाएंगे। अच्छे से बैठाने के बाद हमें एक साइड तो पूरा सिल लेना होगा, बट दूसरी साइड को हमें क्या करना होगा, इस साइड को हमें पूरा सिल लेना होगा। इस साइड में हमें यहाँ से हमें ढाई इंच पे मार्क कर लेना होगा और इतना मार्जिन हमें रखना है और इसके बाद हम सिलाई लगाएंगे। तो चलिए इसे भी हम सिल लेते हैं और इसके बाद हमें यहाँ पे इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेना होगा। सो देखिए यहाँ पे मैंने इसे सिल लिया है। यहाँ पे भी देखिए मैंने फोल्ड करके इसे सिल लिया है। अब हम इसकी जो पट्टी हमने कट की थी, यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा और पट्टी जॉइंट किया हुआ है और इसे अब हम सिलेंगे। तो इसे एक साइड से हमें मोड़ करके सिलाई लगा लेना होगा इस तरह से। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे मोड़ करके सिल लिया है। अब एक साइड जिस साइड हमने इसे सिलाई नहीं की है उसे हम अपनी साया की जो आ, कमर है उस पर बैठाएंगे और सिलाई करेंगे। तो देखिए हमें सबसे पहले साया की उल्टी वाली साइड पे हमें इसे बैठा करके सिलाई लगाना होगा। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें सिलाई लगा लिया है। अब हम इसे सीधा करके और इस तरह से हमें इसे सीधा कर लेना है और फिर जहां हमने सिलाई लगाई थी उस पर ही हम इसे इस तरह से बैठाएंगे और एक सिलाई और लगा लेंगे फिनिशिंग वाली।
सो, इस तरह से सिलाई लगा लेने के बाद हमें क्या करना है, अब बस हमारी नीचे की जो पट्टी है वो हमें मोड़ करके सिलाई लगानी होगी। तो चलिए इसके बाद हम नीचे की पट्टी को मोड़ करके इस पर सिलाई लगाएंगे। सो ये नीचे की जो हमारी ये पट्टी है इसे हम बस इस तरह से फोल्ड करके और यहाँ पे हम तीन चार सिलाई लगाएंगे। तो चलिए, सो देखिए इस तरह से मैंने इसमें सिलाई लगा लिया है और ये हमारा जो साया है वो बन के रेडी हो गया है। तो होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.